हम सीख रहे हैं वोकैब फ्रॉम SP bakshi और आज के वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने जा रहे हैं वर्ड्स 241 टू 250। एक एक वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़े ईजीएस्ट वे में आपको समझाया गया है। तो चलिए फ्रेंड्स लेट्स लेट्स स्टार्ट। देखिए जो पहला वर्ड है वो है friends fraught, F R A U G S T, fraught. और अगर फ्रॉट की बात करें तो फ्रॉट का मतलब होता है भरपूर। किसी चीज़ से जब कोई चीज़ भरी हुई होती है, से भरा हुआ या भरपूर, और इसके साथ एक प्रपोजिशन आता है फ्रेंड्स अक्सर विद। और इस वर्ड की बात करें तो वर्ड है फ्रेंड्स एडजेक्टिव, इसके साथ आता है विद। और अगर आप कह सकते हैं इसको भरपूर या से भरा, से भरा और भरपूर, यानी अगर भरपूर की से भरे की बात हो रही है तो सिनोनिम्स आपको ईजिली मिल जाएंगे। आप कह सकते हैं फुल या फिल्ड। और फ्रेंड्स अगर फुल की फिल की बात हो रही है तो एक सिमिलर वर्ड आपको मिलता है लोडेड और रिप्लीट। रिप्लीट बड़ा अच्छा वर्ड है रिप्लीट, यानी किसी चीज़ को जब भरने की बात होती है तब हम रिप्लीट का यूज़ करते हैं। तो सिनोनिम मिले आपको फुल, फिल्ड, लोडेड और रिप्लीट। और अगर लोडेड की है तो फ्रेंड्स एक लेडन भी हो सकता है, से भरा हुआ, से लदा हुआ, laden, L A D E N, laden. ये वर्ड्स इसके सिनोनिम मिल गए। अगर अब यूज़ की बात करें तो आप कह सकते हैं कि जो सिचुएशन है वो है, आज के दौर में जो सिचुएशन है वो कैसी है, a situation fraught with difficulty, परेशानी से भरी हुई सिचुएशन है। और अगर कहीं खतरा आपको दिख रहा है तो आप कह सकते हैं a situation fraught with danger, a situation fraught with आप कहिए डेंजर, अगर कोई चीज़ खतरे से भरी है। और अगर आपको लग रहा है खतरा नहीं है, मुश्किल है, परेशानी है, तब आप कहिए डिफ़िकल्टी, यानी परेशानी से भरी हुई कोई सिचुएशन। और कई बार क्या हो सकता है, अक्सर देखिए जो फ्रॉट का यूज़ होता है, जब कोई चीज़ अनप्लीजेंट होती है अक्सर उस शेड में इस फ्रॉट का यूज़ किया जाता है। क्लियर फ्रेंड्स, पॉजिटिव वे में नहीं, नेगेटिव वे में ये वर्ड है वो ज़्यादा यूज़ होता है। चलिए नेक्स्ट वर्ड की बात कर लेते हैं फ्रॉड के बाद, वो है friends fortitude, F O R T I T U D E, fortitude.
और फोर्टिट्यूड की अगर बात करें तो फोर्टिट्यूड होता है, देखिए पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये वर्ड होता है नाउन और इसका मतलब होता है साहस, यानी हिम्मत, साहस। क्लियर फ्रेंड्स। और फोर्टिट्यूड के सिनोनिम की अगर बात करें तो आपको बहुत सारे सिंपल वर्ड्स मिल जाते हैं, जैसे आप कह सकते हैं ब्रेवरी, करेज, स्टेमिना, बड़े कॉमन वर्ड हैं ब्रेवरी और करेज। ब्रेवरी बहादुरी, करेज साहस को हम कहते हैं, हिम्मत को कहते हैं। स्टेमिना होता है, और स्टेमिना की बात होती है तो एक और वर्ड आपको मिलता है पेशेंस, यानी धैर्य। क्लियर फ्रेंड्स। और एक और सिमिलर मिल जाता है आपको इसका guts, G U T S, guts. तो ये सारे वर्ड्स इसके क्या है, सिनोनिम्स हैं, यानी ब्रेवरी, करेज, स्टेमिना, पेशेंस और गट्स। क्लियर किसके हैं? फोर्टिट्यूड के। अब आप कह सकते हैं सिनोनिम अगर यूज़ की बात करें तो आप कह सकते हैं we should face the problem. अब सिचुएशन है कैसी है, डिफिकल्टी से भरी है, फ्रॉड है, तो आप कह सकते हैं we should face the situation और we should face the problems of life with fortitude. कि जीवन की जो परेशानियां हैं उनको आपको कैसे फेस करना है, with fortitude. Clear friends. We should face the problems of life with, कैसे, fortitude, with fortitude. दोनों वर्ड सिंपल हो गए एकदम, यानी फ्रॉड के साथ विद आता है पहली बात, मीनिंग होता है से भरा हुआ, दूसरी बात भरपूर होता है, या अब और एक चीज़ और, ये जो वर्ड होता है ये नेगेटिव शेड में यूज़ होता है ज़्यादातर। तो मीनिंग हुए full, filled, laden, loaded, replete, laden. Clear, ये सिनोनिम्स हो जाते हैं। और अगर यूज़ की बात करें तो कोई सिचुएशन है वो कैसी है, डेंजर से भरी है, तो वहाँ आप क्या करिए, वहाँ फ्रॉड का यूज़ कीजिए या डिफ़िकल्टी का आप यूज़ कीजिए। क्लियर फ्रेंड्स। फोर्टिट्यूड की बात करें तो फोर्टिट्यूड होता है साहस। और एक वर्ड बड़ा प्यारा सा एक वर्ड और है फ्रेंड्स, कैसे छूट गया, mettle, M E double T L E, mettle. दिलेरी को, साहस को, हिम्मत को मेटल कहा जाता है। क्लियर। तो फोर्टिट्यूड है साहस, bravery, courage, stamina, patience, guts और मेटल। क्लियर। तो दोनों वर्ड क्लियर। चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट वर्ड है जो डिस्कस कर लेते हैं वो है friends feasible, F E A S I B L E, feasible. और फीजेबल की अगर बात करें F E A S I B L E, feasible. इस वर्ड की अगर बात करें तो इस वर्ड की शेड देख लेते हैं पहले, पार्ट्स ऑफ स्पीच देख लेते हैं। वर्ड है फ्रेंड्स क्या, एडजेक्टिव, फीजेबल। और फीजेबल का जो मीनिंग होता है वो होता है फ्रेंड्स व्यवहार्य, यानी व्यवहार्य या आप कह सकते हैं उपयुक्त, व्यवहार्य और उपयुक्त। तो जो व्यवहार्य है, फिजेबल है, उपयुक्त है, और आप कह सकते हैं एक और मीनिंग निकल के आता है संभव। क्लियर फ्रेंड्स? और चलिए सिनोनिम की बात करें तो अगर व्यवहार्य उपयुक्त की बात हो रही है तो आपको सिंपल सा वर्ड मिल जाता है practical, practical, realistic, reasonable, practical, realistic. Clear friends? Real से वर्ड आया है रियलिस्टिक, और एक और मिल जाता है रीजनेबल। भाई रीजन, कोई चीज़ रीजनेबल है यानी उपयुक्त है, व्यवहारिक है, व्यवहार्य है। और फिर एक इसी से सिमिलर वर्ड आपको और मिलता है एक सूटेबल। तो ये जो सारे वर्ड्स हैं ये क्या है, सिनोनिम्स है प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक, रीजनेबल और सूटेबल, यानी व्यवहार्य, संभव या आप कहिए उपयुक्त। अब देखिए कोई एक्सप्लेनेशन है, कोई प्लान है या कोई आइडिया है तो आप वहाँ वर्ड यूज़ करिए। आपको कहना है कोई practical explanation, reasonable explanation, reasonable idea, reasonable आपको प्लान है, सूटेबल कोई प्लान है। अक्सर आप बहुत ज़्यादा वर्ड का जो यूज़ करते हैं ये सारे कॉमन वर्ड्स हैं, और इनमें सबसे ज़्यादा अगर बात करें तो सूटेबल या प्रैक्टिकल का हम यूज़ करते हैं। क्लियर? हालांकि चारों वर्ड कॉमन है, तो वहाँ आप क्या यूज़ कर सकते हैं आप फी, फीजेबल एक्सप्लेनेशन, फीजेबल एक्सप्लेनेशन यानी कोई suitable explanation, practical explanation. Clear? और आपको प्लान कहना है, कोई आइडिया कहना है, तब आप इन चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं। तीनों चीज़ शेड में एक्सप्लेनेशन, प्लान या आइडिया के साथ आप यूज़ कर सकते हैं फीजेबल। वर्ड क्लियर हो फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट वर्ड है friends ferment, F E R M E N T, ferment. Word common है, पढ़ा हुआ भी होगा आपका फर्मेंट। और फर्मेंट की अगर बात करें तो इसका मीनिंग होता है उत्तेजना। देखिए दो मीनिंग निकलते हैं इसके, एक तो होता है उत्तेजना और दूसरा मीनिंग होता है फर्मेंट, वो होता है फ्रेंड्स सड़ना।
लेकिन दोनों में अंतर है। अंतर क्या है? उत्तेजना और सड़ना। ये तो जो अगर नाउन फॉर्म की बात करें तो मीनिंग निकल जाता है सड़न, उत्तेजना। और अगर वर्ब की बात करें तो वर्ब फॉर्म में मीनिंग निकल जाता है इसका सड़ना, फर्मेंट। और फर्मेंट फर्मेंट से बड़ा कॉमन वर्ड आपको आपने पढ़ा है, वो क्या है? फर्मेंटेशन। फर्मेंटेशन क्या होता है? जब हम आटा रख देते हैं, गीला आटा हमारा होता है, कई बार रख देते हैं उसको, अगर हम उसको फ्रीज में ना रख के बाहर रख दें तो क्या होता है, वो सड़ने लगता है। क्लियर? तो उसको आप कह सकते हैं खमीर उठ जाता है उसमें। तो जो एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है उसमें बैक्टीरिया आ जाते हैं और वो उसको क्या कर देते हैं, सड़ा देते हैं। तो फर्मेंटेशन के कारण ही देखिए दूध से दही बनती है, फर्मेंटेशन के कारण ही गन्ने के रस से सिरका बनता है, और फर्मेंटेशन के कारण ही जो ये आटा है इसमें क्या होता है, ये सड़ने लगता है। Clear friends? तो ये जो फर्मेंटेशन की <coughs> प्रोसेस है इसको आप कहते हैं क्या, सड़ना। सिंपल भाषा में आप कहते हैं सड़ना। और दो मीनिंग निकलते हैं, एक उत्तेजना और दूसरा सड़ना। और अगर सिनोनिम की बात करें तो आपके पास एक वर्ड आ जाता है agitation, A G I T A T I O N, agitation. Agitation उत्तेजना के सेंस में यूज होता है। Commotion, commo commotion, not commotation, commotion. Clear friends? तो कोमोशन है, एजिटेशन है, तो ये किस सेंस में यूज होते हैं? फर्मेंट के सेंस में यूज होते हैं दोनों। अब आप यूज भी, सेंटेंस का यूज भी कर लेते हैं। The country is in ferment. देखिए कई बार देश में ऐसा होता है कि बस देश उत्तेजित होता है, पूरे देश में कई बार एक विरोध की लहर उठती है, किसी न किसी बात पे भी उठ सकती है। कई बार कुछ पॉलिटिकल इश्यूज हो जाते हैं, उसको लेके लोगों में नाराज़गी आती है, उबाल आता है, तो वहाँ आप इस वर्ड को यूज़ कर सकते हैं। द, ये सेंटेंस को आप कहिए the country is in ferment. Clear friends? और फर्मेंट से ही फिर अगर वर्ब की बात करें तो फर्मेंट, और इससे जो दूसरी सड़ने वाली बात है इससे फिर एक नाउन मिल जाती है फर्मेंटेशन। तो यानी आप कह सकते हैं fermentation of sugar cane juice, की जो गन्ना, गन्ने का रस है, गन्ने के रस का फर्मेंटेशन। क्लियर? वो कहिए या मिल्क का कहिए या कुछ किसी और चीज़ का कहिए, फर्मेंटेशन बहुत सारी चीज़ों में होता है। तो दोनों वर्ड क्लियर, फर्मेंट और फिजेबल। तो चलिए फ्रेंड्स नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड डिस्कस कर लेते हैं। और नेक्स्ट वर्ड है friends franchise, F R A N C H I S E, franchise.
कॉमन वर्ड है, सुना होगा आपने फ्रेंचाइज। और फ्रेंचाइज की बात करें पहले तो इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात कर लेते हैं। वर्ड है फ्रेंड्स नाउन, और इसका जो मीनिंग होता है वो होता है फ्रेंड्स अधिकार, मताधिकार या बिक्री का अधिकार। मताधिकार यानी जो वोट डालने का अधिकार होता है, वहाँ इस वर्ड को हम फ्रेंचाइज को यूज़ करते हैं। और दूसरा होता है आपको कोई बिक्री का अधिकार, बिक्री का अधिकार। क्लियर फ्रेंड्स? तो बिक्री के अधिकार की बात करते हैं तो आप फ्रेंचाइज देखते हैं अक्सर, हल्दीराम की फ्रेंचाइज है या मैकडोनाल्ड की है या और भी बहुत सारी फ्रेंचाइज होती है। तो फ्रेंचाइज है, अधिकार है या बिक्री के अधिकार को आप कहते हैं, मताधिकार को आप कहते हैं। और अगर सिनोनिम की बात करें तो सिंपल सा वर्ड आपको मिल जाता है लाइसेंस या permit, L I C E N C E, licence और परमिट। देखिए लाइसेंस की भी दो स्पेलिंग होती है फ्रेंड्स, अगर आप देखेंगे तो L I C E N S E licence और सी ई लाइसेंस। तो दोनों में अंतर क्या होता है, ये जो एस वाली स्पेलिंग है ये वर्ब है और जो सी वाली है ये नाउन है। तो ये स्पेलिंग कई तरह की आपको दिख सकती है, कई जगह दिख सकती है। जैसे प्रैक्टिस में भी सी भी आता है, एस भी आता है। तो जो एस वाली स्पेलिंग होती है हमेशा ध्यान रखिएगा वो होती है वर्ब, और जो सी वाली होती है वो होती है नाउन। क्लियर फ्रेंड्स? तो लाइसेंस है, परमिट है, इसी के साथ आप कह सकते हैं सैंक्शन। भाई कोई चीज़ हमने क्या कर दी, सैंक्शन कर दी, सैंक्शन का मतलब उसमें परमिशन दे दी। और फिर ऑथराइजेशन, भाई ऑथराइज कर दिया, यानी ऑथराइज करने का मतलब होता है किसी चीज़ को आपने परमिशन दे देना। तो ऑथराइजेशन हो गया, सैंक्शन हो गया, परमिट हो गया और लाइसेंस हो गया। तो आप सिंपल सा वर्ड आपको यूज़ अगर करना है तो आप कहीं ना जाइए, आप कहिए हल्दीराम्स फ्रेंचाइज। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स, नेक्स्ट वर्ड है foible, F O I B L E, foible. और सबसे पहले तो पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात कर लेते हैं। देखिए वर्ड है फोइबल, तो ये क्या है, एडजेक्टिव है। इसका जो मतलब होता है वो होता है फ्रेंड्स कोई सनक या कोई दोष और दोष की बात करते हैं तो कमी कह सकते हैं और हीनता कह सकते हैं। देखिए जो दोष है वो कमी होती है, वो हीनता होती है। सनक, दोष, कमी, हीनता, सारी शेड में ये वर्ड यूज होता है। तो अगर सिनोनिम की बात करें तो बड़े कॉमन वर्ड आपको मिल जाएंगे, वीकनेस और फ्ला। कल वाले लेक्चर में भी हमने फ्ला को डिस्कस किया था। और फ्ला की बात हो रही है तो लैक भी होगा, और लैक की बात है तो फॉल्ट भी होगा। भाई फॉल्ट है, लैक है, फ्ला है, वीकनेस है। और एक वर्ड और बड़ा प्यारा <coughs> बड़ा प्यारा सा मिलता है, वो है फ्रेंड्स लूप होल। क्लियर? तो सारे वर्ड क्या हैं, ये सिनोनिम है फॉइबल के, वीकनेस, फ्ला, लैक, फॉल्ट और लूप होल। अब देखिए, अगर यूज़ की बात करें तो आप कह सकते हैं फ्रेंड्स कमी या सनक या दोष की बात कर रहे हैं तो मैन is subject to, कि आदमी से गलती होती है, आदमी में दोष होता है, man is subject to foibles and frailties. Frailties word सुना होगा आपने, frailty, thy name is woman. यहाँ आपने फ्रेल्टी को ज़रूर सुना होगा इस कोट में। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बता दें कि ये कोट कौन से प्ले से ली गई है विलियम शेक्सपियर के। हिंट मैंने दे दिया, विलियम शेक्सपियर की किसी ग्रेट ट्रेजेडी की लाइन है। आपको कमेंट करके बता देना कि कौन सी ट्रेजेडी की लाइन है, कहाँ से ये लाइन ली गई है। तो ये चूंकि वर्ड आया man is subject to foibles and frailties, कि जो आदमी है वो क्या है, कमजोरी और जो दोष है उसका वो क्या है, वो सब्जेक्ट होता है, उसका वो गुलाम होता है। क्लियर फ्रेंड्स? तो फॉइबल्स ऊपर क्लियर हो गया, फ्रेल्टी यहाँ क्लियर हो गया आपको। फ्रेल्टी भी कमी या दोष को कहते हैं, कमजोरी को कहते हैं। तो लेकिन मुझे ज़रूर बता दें कौन से प्ले की लाइन है। चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास और वो है friends flaunt, F L A U N T, flaunt. Clear friends? Flaunt. और अगर फ्लांट की बात करें तो फ्लांट होता है फ्रेंड्स दिखावा करना या इतराना। वर्ड जो है, वर्ड है फ्रेंड्स वर्ब, दिखावा करना या इतराना, फ्लांट। और अगर सिनोनिम की बात करें तो आपके लिए बड़ा सिंपल सा वर्ड मिल जाता है, शो ऑफ। अक्सर हम इस वर्ड को यूज़ करते हैं, भाई शो ऑफ बहुत करते हो आप, यानी आप बहुत इतराते हो, बहुत दिखावा करते हो। एक वर्ड और मिलता है फ्रेंड्स, बहुत प्यारा सा, स्वैगर। कॉमन वर्ड है, सुना होगा, लेकिन बड़ा प्यारा वर्ड है सोगर, स्वैगर। एक्सपोज भी हो सकता है, डिस्प्ले हो सकता है, एग्जिबिट हो सकता है। तो सारे वर्ड्स क्या हैं, सिनोनिम है show off, swagger, expose, display या एग्जिबिट। और अगर आपको यूज़ करना है तो आप कह सकते हैं he did not believe in flaunting his wealth. और ही क्यों, आप कहिए I, I do not believe in, कि मैं विश्वास नहीं करता किस चीज़ में, फ्लॉन्टिंग में। I do not believe in flaunting my wealth. Wealth कहिए, नॉलेज कहिए, आप कुछ भी कह सकते हैं जो आपको सुटेबल लगता है, लेकिन सेंटेंस बड़ा प्यारा बन गया, I do not believe in flaunting my wealth, कि मेरे पास जो संपत्ति है, जो धन है, मैं उसके दिखावे में विश्वास नहीं करता। तो वहाँ जो दिखावा है, उस दिखावे के सेंस में आपको वर्ड यूज़ करना है फ्लॉन्ट। क्लियर फ्रेंड्स? अभी आप शो ऑफ यूज़ करते हैं, बहुत यूज़ करते हैं, एक्सपोज यूज़ करते हैं, तो डिस्प्ले यूज़ करते हैं, एग्जिबिट यूज़ करते हैं, तो अब आप यूज़ कीजिए वहाँ फ्लॉन्ट या स्वैगर। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट वर्ड है friends flout, F L O U T, flout. और फ्लाउट की अगर बात करें तो फ्लाउट होता है फ्रेंड्स अवज्ञा करना, अवज्ञा करना या खुली उप-, आ, खुली अवहेलना करना। अवज्ञा या अवहेलना जानते हैं, कोई लॉ है उसको आपने क्या कर दिया, फ्लाउट कर दिया, यानी उसको तोड़ दिया, खुले रूप से तोड़ दिया। तो फ्लाउट का एक मीनिंग, अ, किसी रूल को तोड़ने के सेंस में यूज़ होता है, अवज्ञा के सेंस में यूज़ होता है। दूसरा मीनिंग होता है इसका उपहास करने के सेंस में। क्लियर फ्रेंड्स? और वर्ड की बात करें तो वर्ड क्या है, ये डेफिनेटली वर्ब होगा। तो आप कहिए अवज्ञा करना और उपहास करना, दोनों सेंस में यूज होता है, अवज्ञा या उपहास। अवज्ञा से आपका दूसरा वर्ड सिनोनिम मिल जाएगा आपको, खुली अवहेलना, अवहेलना या अवज्ञा। क्लियर फ्रेंड्स? और सिनोनिम की बात करें तो देखिए मीनिंग निकल के आता है, एक तो आता है कंटेम्प्ट, अक्सर वर्ड यूज होता है court of contempt, contempt of court. Clear friends, यानी जो कोर्ट का कोई लॉ है, जो, अ, अ, मीन्स, अ, जुडिशरी से लॉ निकला है कोर्ट के थ्रू, उसका आपने क्या कर दिया, कंटेम्प्ट कर दिया, यानी उसको आपने तोड़ दिया। Court of, uh, contempt of court. Clear friends, तो वहाँ इस वर्ड को बहुत यूज़ करते हैं कंटेम्प्ट को। और दूसरा इसका वो निकल जाता है defiance, D I F I A N C E. Just a minute friends, D E F I A N C E, defiance. और डिफायंस भी क्या है, डिफायंस भी है सीधा सा वर्ड है जिसका मतलब होता है अवज्ञा करना, डिफायंस। और उपहास करने के सेंस में आप यूज़ करें derision, D E R I S I O N, derision उपहास करना, या रिडिक्यूल होता है कॉमन सा word ridicule, R I D I C U L E. तो ये दोनों वर्ड तो मिले आपको, डेरिजन और रिडिक्यूल, ये तो मिले आपको उपहास करने के सेंस में, लेकिन अगर अवज्ञा की बात करें तो आपको मिला कंटेम्प्ट एंड डिफायंस। क्लियर। और अगर यूज़ की बात करें तो आप बहुत तरीके से वर्ड को यूज़ कर सकते हैं। आप कह सकते हैं we should not flout the rules of the road. Simple से तरीके से इसको यूज़ कीजिए कि we should not flout the rules of the road, कि हमें जो सड़क के नियम हैं उसको नहीं तोड़ना चाहिए। और अक्सर जो बाइकर्स होते हैं वो क्या करते हैं, फ्लाउट कर देते हैं लॉ को। Bikers, bikers regularly flout the law. और आप कह सकते हैं रूल कि जो बाइकर्स हैं वो जनरली, अ, लॉ को तोड़ देते हैं। क्लियर फ्रेंड, सबकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं, अक्सर लोग, अ, जो बाइकर्स हैं वो कर देते हैं इस काम को। क्लियर, तो दोनों वर्ड क्लियर हुए। फ्लाउट क्या है, अ, फ्लॉन्ट क्या है, दिखावा करना है, इतराना है, और फ्लाउट क्या है, अवज्ञा करना या उपहास करना। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड डिस्कस करते हैं, और वो वर्ड है friends flatulent, F L A T U L E N T, flatulent. Flatu, F L A T U L E N T, flatulent. और फ्रेंड्स फ्लैटुलेंट किस सेंस में यूज़ होता है, देखिए पहले तो वर्ड की नेचर की बात कर लें। जो वर्ड है ये है फ्रेंड्स एडजेक्टिव, और एक व-, अ, शब्द हम जनरली यूज़ करते हैं अपनी आम भाषा में, हम कहते हैं बादी या वातग्रस्त। और बादी या वातग्रस्त क्या होता है फ्रेंड्स? अक्सर कुछ चीज़ें हमारे खाने में ऐसी होती हैं जो अक्सर पेट को हमारे पफी कर देती हैं, पेट में हमारे गैस बना देती है, यानी causing gas in the stomach, causing gas in the stomach, यानी स्टमक में जब गैस बन जाती है तो उसको हम कहते हैं बादी। तो सिनोनिम की बात करें तो आपको वर्ड मिल जाता है puffy, stodgy. Puffy common word है, यानी फूला हुआ, गैस भरा हुआ, उसे हम पफी कहते हैं। और दूसरा अनकॉमन वर्ड है स्टोडी, बड़ा अच्छा वर्ड है friends stody, S T O D Y, stody. और एक और वर्ड मिलता है, अगर फूले पफी की बात करते हैं तो एक स्वेलन मिलता है, उभरा हुआ, यानी स्वेलन, यानी कई बार स्वेल हो जाती है हमारी स्किन, तो हम यानी सूज जाती है, वहाँ हम स्वेलन को यूज़ करते हैं। तो ये सिनोनिम हो गए स्वेलन, स्टोडी और पफी, यानी कोई चीज़ ऐसी है जो हमारे पेट में गैस बना रही है तो वहाँ हम इस वर्ड को यूज़ करते हैं फ्लैटुलेंट को। क्लियर फ्रेंड्स? एक्चुअल में देखिए एक वर्ड और आता है इससे मिलता हुआ, वो होता है flatus, F L A T U S, flatus. और फ्लैटस क्या है? ये नाउन है। और फ्लैटस क्या होती है फ्रेंड्स? जो पेट में हमारे गैस होती है, जिसको हम नॉर्मली गैस कहते हैं, वो फ्लैटस होती है। क्लियर? फ्लैटस, फ्लैटस क्या है? ज-, हम जनरली हम वर्ड यूज़ करते हैं गैस। गैस क्या है? गैस तो हवा है भाई। क्लियर? तो जो हवा है वो, उस हवा को हम गैस कहते हैं। तो जो गैस है वो जब पेट में होती है तब हम नाम देते हैं उसको फ्लैटस। यानी फ्लैटस का अगर बात करें तो जो पेट में गैस है स्पेशली उस गैस के लिए टर्म यूज होता है फ्लैटस। बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स? अब फ्लैटुलेंट की बात कर लेते हैं। फ्लैटुलेंट के मीन यूज की, फ्लैटुलेंट इफेक्ट ऑफ बीन्स। अक्सर जो बीन्स होती हैं जब वो उनकी नेचर होती है बादी। अक्सर गोभी होती है, जो गोभी खाते हैं वो भी बादी होती है। बहुत सारी दालें होती हैं, बहुत सारी व-, जो आपके पास सब्जियां होती हैं वो गैस बना देती हैं, तो वहाँ इस वर्ड को ज़रूर यूज़ कर दिए करिएगा फ्लैटुलेंट। क्लियर फ्रेंड्स? और जब भी आपको लगे पेट में गैस है तब आप कहिए आई हैव फ्लैटस। क्लियर? तो उससे क्या होगा, वर्ड आपको लर्न होगा। आप अक्सर गैस गैस चिल्लाएंगे, गैस कहेंगे, तो उन वर्ड्स को आप क्या करना है, जो नए वर्ड सीख रहे हैं उनको आप यूज़ तो कीजिए कहीं ना कहीं, तभी तो वर्ड्स ये याद होंगे। चलिए नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स फर्टिव। और फर्टिव की बात करें, ये कॉमन वर्ड है। फर्टिव का मतलब होता है फ्रेंड्स गुप्त।
यानी आप कह सकते हैं सीक्रेट, कोई चीज गुप्त है यानी सीक्रेट है। और दूसरा stealthy, S T E A L T H Y, stealthy, stealthy यानी गुप्त होता है। एक वर्ड और होता है फ्रेंड स्लाई, बड़ा प्यारा वर्ड है स्लाई। स्लाई पढ़ना, इसको स्ले मत पढ़ लेना, स्ले हत्या करना होता है और जो स्लाई होता है वो होता है गुप्त। तो स्लाई है, स्टील्दी है, सीक्रेट है और बहुत जिस जो वर्ड बहुत पूछा जाता है एग्जाम में वो है सरप्टिशियस। बहुत आता है वर्ड सरप्टिशियस, वो जहाँ भी मीनिंग की बात होती है, पता नहीं कितनी बार कितनी जगह एसएससी में, टीजीटी, पीजीटी में बहुत ये सरप्टिशियस पूछा जाता है, S U double R E P T I T I U S. तो सरप्टिशियस क्या है? गुप्त है, फर्टिव है। और एक और आता है friends clandestine, C L A N D E S T I N E, clandestine, C L A N D E S T I N E, clandestine को। तो क्लैंडस्टाइन क्या है ये भी बहुत पूछा जाता है कंपटीशन में। क्लैंडस्टाइन और सरप्टिशियस क्या है? फर्टिव है यानी गुप्त है। यूज करना है तो आप कह सकते हैं they spent a furtive day together, कि उन्होंने जो दिन बिताया वो कैसे बिताया, वो गुप्त तरीके से कहीं बिताया। क्लियर फ्रेंड, सीक्रेटली बिताया, सीधी सी बात है, सीक्रेटली आप यहाँ यूज़ कर सकते हैं। तो वर्ड है फ्लैटुलेंट, बादी के लिए यूज़ होता है और फर्टिव यूज़ होता है गुप्त के लिए, क्लैंडस्टाइन के लिए या सीक्रेट के लिए। तो आई होप लेक्चर अच्छा लगा होगा आपको। कैसा लगा अपनी जो, अ, अपनी जो राय है वो ज़रूर दें। और फ्रेंड्स चैनल पर पहली बार आए हैं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फ्रेंड्स को शेयर करना ना भूलें। और नोटिफिकेशन बेल अगर प्रेस करेंगे तो जितने भी लेक्चर्स अपलोड होते हैं वो यूट्यूब आपको नोटिफाई करेगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Now thanks for watching this video.